जब आपको जोरो की भूख लगी हो तो आप ये तैहरी पुलाओ ट्राइ कर सकते हो जिसे बनाना काफी असान है और खाने में बहुत ही जादा टेस्ट ही है तो चलिए फटा फट से रेश्पी को स्टार्ट करते हैं तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक कप के करीम बासमती च हो लेंगे और इसके पानी को अलग कर देंगे और चावल को भी अलग रख देंगे अब हम कराही में डालेंगे तेल जो की मैंने टू टेबल स्पून के करीब डाला है और अब हम इसमें कुछ खड़े मसाले डाल देंगे जैसे की जीरा, दाल, चिनी, बरी, लाई, ची, ति मिर्च, 1 by 4 टेबिल स्पून के करीब हींग और 1 by 3 कप के करीब प्यास डाल देंगे और इन सभी चीजों को थोड़े दे तक सौटे कर लेंगे और इसके बाद हम इसमें एड करेंगे कुछ मसाले जादा मसाला कुछ डलाएगा नहीं बस हमें इसमें 1 टेबिल स्पून के भी जीरा पाउडर डाल देना है और इन मसालों को थोड़े दे तक सौटे करना है और इसके बाद 1 by 1 अब कप के करीब पानी डाल कर फिर से इसे मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद हम इसमें एड करेंगे कुछ सबजिया तो मैंने यहाँ पे 1 by 3 कप के करीब बारी कट गाजर एक कप के करीब उबला हुआ आलू ले लिया और एक कप के करीब गो भी ले लिया है और 1 by 4 अब करीब फ्रेंच बीन्स और टेस्ट के हिसाब से नमक डाल के इन सब ही चीजों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद हम क्या करेंगे इसे ढख देंगे और कम से कम 10 मिनिट के लिए लो टू मिडियम फ्लेम पे पका लेंगे और 10 मिनिट बाद हम इसमें फेटा हुआ दही डाल देंगे जो की 1 by 1.5 कप के करीब है और हम फिर से इसे अच्छी तरीके से मिक्स करते वे 2-3 मिनिट तक अच्छी तरीके से कुक कर लेंगे औ और हमें इसमें एड करना है चावल जो हमने धो के रखा था और फिर से हम इसमें 1.5 कप के करीब पानी डाल देंगे जादा पानी नहीं डालना है और अब हम इसे ढख कर लो फ्लेम पे 20 मिनिट के लिए पका लेंगे और 20 मिनिट में यह टेस्टी सा तहरी पुलाओ बनकर त हनिया पता से और देखाना आपने यह बहुत ही खिले खिले बने और बनाना भी काफी असान है तो आप भी एक बार इसे जरूर से ट्राइ करना आपको बहुत पसंद आएगा तो चलो बाई